दोस्तों, संपूर्ण स्वास्थ्य का मतलब होता है कि तन और मन दोनों स्वस्थ होने चाहिए। तन और मन दोनों में किसी तरह की कोई बीमारी नहीं होनी चाहिए और शरीर में किसी तरह का कोई दर्द नहीं होना चाहिए। इसी को संपूर्ण स्वास्थ्य कहते हैं। कुछ निशानियाँ होती हैं जिनसे आप समझ सकते हैं कि आप संपूर्ण स्वस्थ हैं या नहीं। जैसे गहरी नींद आना। गहरी नींद आना संपूर्ण स्वास्थ्य की निशानी है। अगर अच्छी और गहरी नींद नहीं आती है तो बॉडी अपने आप को हील नहीं कर पाती है। बॉडी अपने आप को ठीक नहीं कर पाती है। बॉडी के अंगों को पूरी नींद ना मिलने के कारण वह अपने आप को ठीक नहीं कर पाते, जिससे बीमारियाँ पैदा होती हैं। तो अगर आपको गहरी नींद आती है तो आप कह सकते हैं कि आप संपूर्ण स्वस्थ हैं। संपूर्ण स्वास्थ्य की दूसरी निशानी है सुबह आसानी से पेट साफ होना। बहुत से लोगों को सुबह पेट साफ करने के लिए काफी मशक्कत करनी पड़ती है। अगर बिना कोई मशक्कत किए, बिना कोई दवा खाए एक मिनट के अंदर अंदर आपका पेट आसानी से साफ हो जाता है तो आप कह सकते हैं कि आप संपूर्ण स्वस्थ हैं। संपूर्ण स्वास्थ्य की तीसरी निशानी है भूख लगना। बहुत से लोगों को सुबह तेज भूख नहीं लगती है। अगर आपको तेज भूख नहीं लगती है तो यह बीमारी की निशानी है। सुबह भूख ना लगने के दो कारण हो सकते हैं, या तो रात का खाना आपका हजम नहीं हुआ है या फिर सुबह आपका पेट अच्छे से साफ नहीं हुआ है। स्वस्थ व्यक्ति की निशानी है कि सुबह उसे तेज भूख लगती है और दिन में दो से तीन बार अच्छी भूख लगती है। संपूर्ण स्वास्थ्य की अगली निशानी यह है कि आपका वजन आपके शरीर की हाइट के हिसाब से अनुपात में हो। अगर आपके शरीर का वजन आपकी हाइट के हिसाब से कम है या ज्यादा है तो वजन और हाइट का यह गलत अनुपात ही बीमारियों का कारण है। एक स्वस्थ व्यक्ति की निशानी है कि उसके शरीर का वजन उसकी हाइट के हिसाब से सही होता है। संपूर्ण स्वास्थ्य की अगली निशानी है चमकता चेहरा और आलस्य का ना होना। स्वस्थ व्यक्ति का चेहरा हमेशा चमकता रहता है और कोई भी काम करने में उसे कभी भी आलस्य नहीं होता है। उसे कभी भी थकान कमजोरी महसूस नहीं होती। अगर आप आलस्य मुक्त हैं तो आप कह सकते हैं कि आप संपूर्ण स्वस्थ हैं। संपूर्ण स्वास्थ्य की अगली निशानी है दर्द रहित शरीर। स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में कभी कोई दर्द नहीं होता, जैसे हड्डियों का दर्द, सर दर्द, पेट में दर्द, मांसपेशियों का दर्द, कमर में दर्द, जोड़ों में दर्द, कंधों में दर्द। अगर आपका शरीर दर्द रहित है तो आप कह सकते हैं कि आप संपूर्ण स्वस्थ हैं। जो व्यक्ति संपूर्ण स्वस्थ होगा वह हमेशा खुश रहेगा। संपूर्ण स्वास्थ्य का मतलब सिर्फ शारीरिक स्वास्थ्य नहीं होता बल्कि मानसिक स्वास्थ्य भी होता है। जो व्यक्ति हमेशा सकारात्मक सोचेगा वह व्यक्ति हमेशा मानसिक तौर पर स्वस्थ रहेगा। तो संपूर्ण स्वास्थ्य में शारीरिक और मानसिक दोनों स्वास्थ्य आते हैं। अगर आप हमेशा खुश रहते हैं तो आप कह सकते हैं कि आपका मानसिक स्वास्थ्य अच्छा है। हमारे पूरे शरीर में ऊर्जा का एक फ्लो होता है। यह फ्लो सर से लेकर पांव तक होता है। जब भी इस फ्लो में कहीं पर रुकावट आती है तो वहां पर बीमारी पैदा होती है। जैसे अगर हार्ट में फ्लो कम हो रहा है तो हार्ट की बीमारी होती है। अगर घुटने में फ्लो कम हो रहा है तो घुटने की बीमारी होती है। शरीर में जहां पर भी ऊर्जा का फ्लो कम होता है वहां पर बीमारी पैदा होती है। इसके अलावा बीमारी का जो दूसरा कारण होता है वह है टॉक्सिन्स। जब शरीर में ऊर्जा का फ्लो कम होता है तो फिर वहां पर टॉक्सिन्स भी पैदा होते हैं। यह टॉक्सिन्स बीमारी का मूल कारण बनते हैं। शरीर में जहां जहां टॉक्सिन्स जमा होते हैं वहां वहां बीमारी पैदा होती है। टॉक्सिन्स बनने के कई कारण होते हैं, जैसे विरुद्ध आहार, जब हम विरुद्ध आहार खाते हैं तो शरीर को उसे हजम करने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। इससे कई तरह के टॉक्सिन्स पैदा होते हैं। टॉक्सिन्स बनने का दूसरा कारण है ज़्यादा खाना खाना। जब हम ज़्यादा खाना खाते हैं तो शरीर को इसे हजम करने में ज़्यादा लंबा समय लगता है, इससे भी टॉक्सिन्स बनते हैं। टॉक्सिन्स बनने का तीसरा कारण है जल्दी जल्दी भोजन करना। जब हम जल्दी जल्दी भोजन करते हैं तो भोजन मुँह के अंदर जो लार होती है उसके साथ ज़्यादा अच्छे तरीके से मिक्स नहीं हो पाता, क्योंकि हम भोजन को जल्दी जल्दी चबाकर पेट में जल्दी भेज देते हैं। इससे भोजन पेट में जाकर ज़्यादा अच्छे तरीके से पच नहीं पाता, इससे भी टॉक्सिन्स पैदा होते हैं। टॉक्सिन्स बनने का अगला कारण है बिना भूख के खाना खाना। हम अक्सर समय के हिसाब से खाना खाते हैं, ना कि भूख के हिसाब से। कई बार ऐसा होता है कि खाना खाने का समय हो जाता है, लेकिन भूख नहीं लगी होती। कभी भी भूख लगे बिना खाना नहीं खाना चाहिए। जब आप बिना भूख के खाना खाएँगे तो वह खाना अच्छे से पचेगा नहीं, जिससे टॉक्सिन्स बनेंगे। अगर आप समय पर खाना खाना चाहते हैं तो फिर आप कम खाना खाइए, ताकि अगले समय पर आपको आसानी से भूख लग जाए। भोजन के साथ अगर आप ज़्यादा पानी पीते हैं तो इससे भी टॉक्सिन्स बनते हैं, क्योंकि ज़्यादा पानी पीने से पेट में भोजन को हजम करने वाले जो जूसेस होते हैं, वह डाइल्यूट हो जाते हैं, जिससे भोजन अच्छे से हजम नहीं होता। भोजन करते समय आप ज़्यादा से ज़्यादा आधा गिलास पानी पी सकते हैं या फिर एक गिलास लस्सी पी सकते हैं। ज़्यादा पानी पीने से डाइजेशन पावर कम हो जाती है, जिससे टॉक्सिन्स बनते हैं। टॉक्सिन्स बनने का अगला कारण है एक साथ कई प्रकार के खाद्य पदार्थ खाना। भोजन करते समय अगर 10 प्रकार की चीजें आप एक साथ खाते हैं, तब भी बॉडी में टॉक्सिन्स बनते हैं, क्योंकि ज्यादा चीजें एक साथ खाने से भी डाइजेशन पावर कम होती है, जिससे टॉक्सिन्स बनते हैं। भोजन करते समय भोजन में वैरायटी को कम रखें, तीन से चार चीजें ही एक समय पर खाएँ। टॉक्सिन्स बनने का अगला कारण है फैक्ट्री में बनी चीजें खाना। जितना ज्यादा आप फैक्ट्री में बना खाना खाते हैं, उतना शरीर में टॉक्सिन्स ज्यादा बनते हैं, क्योंकि जो फैक्ट्री में बनी चीजें होती हैं उनमें इन चीजों को खराब होने से बचाने के लिए प्रिजर्वेटिव्स डाले जाते हैं, केमिकल्स डाले जाते हैं, नकली रंग डाले जाते हैं, नकली स्वाद मिलाया जाता है। यह सब केमिकल्स होते हैं जो शरीर में जाकर टॉक्सिन्स पैदा करते हैं। घर पर आप सुबह की बनी रोटी अगले दिन नहीं खाते, जबकि फैक्ट्री का बना खाना कई कई महीने पुराना होता है। जो बिस्किट आप खाते हैं, पता नहीं वह कब के बने होते हैं। तो जितना ज्यादा फैक्ट्री का खाना खाएँगे, उतना ज्यादा शरीर में टॉक्सिन्स बनेंगे। टॉक्सिन्स बनने का अगला कारण है तामसिक भोजन। जितना ज्यादा तामसिक भोजन आप खाएँगे, उतने टॉक्सिन्स शरीर में ज्यादा बनेंगे। इन शारीरिक कारणों के अलावा टॉक्सिन्स बनने के मानसिक कारण भी होते हैं, जैसे ज्यादा सोचना। अगर हम जरूरत से ज्यादा सोचते हैं तो शरीर में इस तरह के कई केमिकल्स पैदा होते हैं जो शरीर में टॉक्सिन्स का निर्माण करते हैं। जैसे आप किसी के बारे में गलत सोचते हो, नेगेटिव सोचते हो, गुस्सा ज्यादा करते हो, तो कई तरह के ऐसे केमिकल्स पैदा होते हैं जो शरीर में टॉक्सिन्स पैदा करते हैं। तनाव के कारण भी शरीर में टॉक्सिन्स पैदा होते हैं। जब आप ज्यादा तनाव में होते हैं तो शरीर में इस तरह के केमिकल्स पैदा होते हैं जो शरीर में टॉक्सिन्स पैदा करते हैं। इसके अलावा अगर आप चिंता ज्यादा करते हैं तो इससे भी शरीर में टॉक्सिन्स ज्यादा बनते हैं।
अब बात आती है कि अगर शरीर में टॉक्सिन्स बन गए हैं तो इन टॉक्सिन्स को शरीर से बाहर कैसे निकाला जा सकता है? शरीर को टॉक्सिन फ्री कैसे किया जा सकता है? तो भगवान ने शरीर को इतनी ताकत दी है कि वह अपनी सफ़ाई खुद कर सकता है। अपने शरीर के अंदर जितने भी टॉक्सिन्स हैं, उनको बाहर निकाल सकता है। पाँच तरीकों से शरीर अपने अंदर जमा टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है। सबसे पहला तरीका है आंसुओं के ज़रिए। अगर आप बहुत ज़्यादा चिंता में रहते हैं, तनाव में रहते हैं, आपको कोई दुख तकलीफ़ है तो इसे आपके अंदर जितने भी टॉक्सिन्स बनेंगे, वह आपके आंसुओं के ज़रिए बाहर आ जाएँगे। इसलिए अगर आप दुख में हैं, तकलीफ़ में हैं तो आपके लिए रोना बहुत ज़रूरी है। अगर आप नहीं रोते हैं तो फिर यह टॉक्सिन्स शरीर से बाहर नहीं आते और शरीर के अंदर रुककर बीमारी का कारण बनते हैं। आपने देखा होगा कि हार्ट की बीमारी महिलाओं की अपेक्षा पुरुषों को अधिक होती है, क्योंकि दुख में होने पर पुरुष कम रोते हैं, महिलाएँ ज़्यादा रोती हैं। पुरुष अपने टॉक्सिन्स को आंसुओं के ज़रिए बाहर नहीं निकाल पाते और इन टॉक्सिन्स का हार्ट के ऊपर सबसे ज़्यादा बुरा असर होता है। इसीलिए महिलाओं की अपेक्षा पुरुषों को हार्ट की बीमारी ज़्यादा होती है, क्योंकि वह आंसुओं के ज़रिए अपने टॉक्सिन्स को बाहर नहीं निकाल पाते और यही टॉक्सिन्स उनको फिर नुकसान करते हैं। तो अगर आपको कोई दुख है, कोई तकलीफ़ है तो आप आँसू निकालिए, रोइए, इससे आपके टॉक्सिन्स शरीर से बाहर निकलेंगे। दूसरा तरीका जिससे शरीर टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है, वह है कान की मैल के रूप में। तीसरा तरीका जिससे शरीर टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है, वह है किडनी के द्वारा। किडनी शरीर के अंदर जितने भी फालतू केमिकल्स होते हैं, उनको फ़िल्टर करके यूरिन के रास्ते शरीर से बाहर निकालती है। तो अगर आप थोड़ा ज़्यादा पानी पिएँगे तो आपको थोड़ा ज़्यादा यूरिन आएगा, जिससे आपके शरीर के टॉक्सिन्स शरीर से बाहर निकलेंगे। टॉक्सिन्स निकालने का चौथा तरीका है पसीने के ज़रिए। आपका शरीर पसीने के द्वारा भी फालतू केमिकल्स को शरीर से बाहर निकालता है, टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है। तो अगर आप थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत कर लेंगे तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा पसीना आएगा, जिससे आप अपने शरीर के फालतू टॉक्सिन्स को बाहर निकाल पाएँगे। पांचवा तरीका है मल के द्वारा। मल के द्वारा भी शरीर टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है। तो इन पाँच तरीकों के द्वारा शरीर टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए पाँच बातों का ध्यान रखना चाहिए। अगर आप इन पाँच बातों का ध्यान रखेंगे तो आप कभी भी बीमार नहीं पड़ेंगे। नब्बे परसेंट आप बीमारियों से बच पाएँगे। सबसे पहली बात है शरीर की प्योरिफिकेशन। शरीर के शुद्धिकरण का ध्यान रखें। शरीर को शुद्ध करने के तीन तरीके हैं। पहला है जल चिकित्सा यानी वाटर थेरेपी, दूसरा है ऑयल पुलिंग और तीसरा है फास्टिंग यानी व्रत। आपको हफ़्ते में एक बार व्रत ज़रूर रखना चाहिए। व्रत रखने का यह मतलब नहीं है कि आपको पूरा दिन भूखा रहना है। व्रत वाले दिन आप पूरा दिन पका हुआ भोजन ना खाएँ, बल्कि सिर्फ़ नेचुरल कुदरती भोजन खाएँ, जैसे फल और सलाद। अगर आप हफ़्ते में एक बार भी ऐसा कर लेते हैं तो आप अपने शरीर को काफ़ी हद तक शुद्ध कर सकते हैं। हमारे शरीर में कम से कम सत्तर परसेंट पानी होता है, तो शरीर को शुद्ध करने के लिए वाटर थेरेपी का बहुत बड़ा योगदान है। वाटर थेरेपी आपको किस तरह से करनी है? सबसे पहले रात को सोते समय आपको यूरिन जाना चाहिए, ताकि जो गंदा पानी शरीर के अंदर जमा है वह बाहर निकल जाए, पूरी रात शरीर के अंदर ना रहे। इसके बाद आपको एक गिलास गुनगुना पानी बैठकर धीरे धीरे पीना है और उसके बाद आपको सोने जाना है। रात को सोते समय आपको पानी इसलिए पीना है ताकि यह पानी रात भर शरीर की सफ़ाई करता रहे और रात को शरीर में पानी की कमी ना रहे। सुबह जब आप उठेंगे तो यह पानी यूरिन के रास्ते शरीर से बाहर निकल जाएगा और साथ में टॉक्सिन्स को भी बाहर निकाल देगा।
अगर आप रात को सोते समय पानी नहीं पिएंगे तो फिर यह टॉक्सिन्स आपके शरीर में ही रह जाएंगे। तो सुबह उठने के बाद सबसे पहला काम आपको यह करना है कि आपको यूरिन जाना है। इसके बाद दूसरा काम आपको यह करना है कि आपको दो गिलास पानी पीना है। जब यह पानी हजम होगा तो आपको फिर से यूरिन आएगा। इस बार जब आप अपने यूरिन को ध्यान से देखेंगे तो आप नोट करेंगे कि आपके इस यूरिन में स्मेल सुबह के पहले यूरिन के मुकाबले कम है और इसका रंग भी सुबह के पहले यूरिन के मुकाबले हल्का है। इसका मतलब यह है कि आपके शरीर से टॉक्सिन्स कम हो रहे हैं। जो सुबह का पहला यूरिन था उसमें टॉक्सिन्स ज्यादा थे, इस दूसरे यूरिन में टॉक्सिन्स पहले से कम है। दूसरी बार यूरिन जाने के बाद आपको एक गिलास पानी और पीना है, लेकिन इस पानी में आपको एक नींबू और एक चम्मच शहद मिलाकर पीना है। इस पानी को पीने के बाद आपको जो यूरिन आएगा आप देखेंगे कि उसका रंग बिल्कुल पानी जैसा है और उसमें कोई स्मेल नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि अब आपके शरीर से सभी टॉक्सिन्स बाहर निकल चुके हैं। इसके बाद दिन में आपको सुबह के खाने और दोपहर के खाने के बीच में कम से कम दो गिलास पानी पीने हैं और फिर दोपहर के खाने और शाम की चाय के बीच में दो गिलास पानी पीना है और फिर शाम की चाय और रात के खाने के बीच में कम से कम एक गिलास पानी आपको और पीना है। पानी आपको जब भी पीना है बैठकर पीना है और धीरे धीरे करके पीना है। तो यह है वाटर थेरेपी जिससे आप अपने शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकाल सकते हैं। जो एक और तरीका बच गया है टॉक्सिन्स को बाहर निकालने का, वे है ऑयल पुलिंग। इस विधि में आपको एक चम्मच शुद्ध नारियल का तेल लेना है। इसमें जो तेल मार्केट से मिलता है जैसे पैराशूट वगैरह का, वह आपको नहीं लेना, बल्कि शुद्ध नारियल तेल जो कच्ची घानी का होता है वह आपको लेना है। इस एक चम्मच तेल को मुंह में रखकर आपको 10 मिनट के लिए कुल्ला करना है। कुल्ला करने पर मुंह के अंदर जितने भी टॉक्सिन्स होंगे वह इस तेल में आ जाएंगे। इसके बाद आप इस तेल को थूक दीजिए, चाहे तो इसके बाद गर्म पानी से कुल्ला भी कर सकते हैं। यह करने में थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन जो लोग कर सकते हैं वह करें। अगर नहीं कर सकते तो फिर आप वाटर थेरेपी कर सकते हैं। इसे करने के लिए आप दो मिनट से शुरुआत कर सकते हैं और फिर धीरे धीरे समय को बढ़ाकर दस मिनट तक कर सकते हैं। तो शरीर को स्वस्थ रखने के लिए यह पहली बात थी जिसमें आपको शरीर की प्योरिफिकेशन करनी होती है, शुद्धिकरण करना होता है। शुद्धिकरण करने के लिए आपको तीन तरीके बताए, वाटर थेरेपी, व्रत और ऑयल पुलिंग। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए दूसरी बात जिसका आपको ध्यान रखना है वह है संपूर्ण और सात्विक आहार। तीसरी बात है परहेज, चौथी बात है योगासन और व्यायाम और पांचवी बात है ध्यान यानी कि मेडिटेशन। मेडिटेशन करने से आप मानसिक तौर पर स्वस्थ रहेंगे। संपूर्ण आहार की अगर बात करें तो आपके आहार में विटामिन्स, मिनरल्स, प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स और फाइबर, यह पांच चीजें जरूर होनी चाहिए। चावल और रोटी से आपको कार्बोहाइड्रेट्स मिलते हैं, दाल से आपको प्रोटीन मिलता है, ड्राई फ्रूट से आपको विटामिन मिलते हैं, फ्रूट से आपको मिनरल्स मिलते हैं और सलाद से आपको फाइबर मिलता है। तो आपके भोजन में ये सारी चीजें होनी चाहिए। अगर आप संपूर्ण आहार खाएंगे तो आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग रहेगी और आप बीमारियों से मुक्त रहेंगे। लेकिन अगर आप संपूर्ण आहार नहीं खाएंगे तो फिर आपकी इम्यूनिटी कमजोर हो जाएगी और आपको बीमारियां लग जाएंगी।
एक और बात का ध्यान रखें कि सुबह का नाश्ता आपको पेट भरकर करना है, दोपहर का खाना थोड़ा कम खाना है और रात का खाना बिल्कुल हल्का खाना है। अगर आप रात को पेट भरकर ज्यादा खाना खाएंगे तो रात को सोते समय यह खाना हजम नहीं होगा और पेट में सड़ने लगेगा, जिससे टॉक्सिन्स पैदा होंगे। क्योंकि रात को जब आप सो जाते हैं तो डाइजेशन पावर कम हो जाती है। सुबह जब आप उठेंगे तो आपको भूख नहीं लगेगी, क्योंकि रात का जो खाना आपने खाया है वह अभी हजम नहीं हुआ है। आपको दोपहर को भूख लगेगी, क्योंकि रात का खाया खाना सुबह हजम होना शुरू होगा और दोपहर तक हजम होगा। इसीलिए बहुत सारे लोगों को सुबह भूख नहीं लगती, क्योंकि रात को वे हैवी खाना खा लेते हैं और लेट खाते हैं और सो जाते हैं। एक और बात का आपको ध्यान रखना है कि सुबह उठकर खाली पेट कभी भी चाय नहीं पीनी। सुबह सुबह शरीर की सफाई करनी होती है और सफाई करने के लिए चाहिए होता है पानी, और आप देते हैं चाय। सुबह सुबह आपको केमिकल्स को शरीर से बाहर निकालना होता है और आप चाय के माध्यम से अलग अलग प्रकार के केमिकल्स शरीर में डालते हैं। आप उल्टा काम करते हैं, इसीलिए बीमारियां पैदा होती हैं। सुबह खाली पेट चाय पीने से मेटाबॉलिज्म खराब होता है, पेट में गैस बनती है, निर्जलीकरण होता है, कब्ज होती है, खट्टी डकार आती है, रक्त की कमी होती है, आयरन की कमी होती है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, कैंसर होता है, डायबिटीज होती है, अनिद्रा होती है, लीवर और किडनी को नुकसान होता है, दिल कमजोर होता है, शरीर के बाकी अंगों को भी नुकसान होता है और एंटीबायोटिक दवाओं का असर शरीर के ऊपर होना बंद हो जाता है। तो सुबह खाली पेट चाय नहीं पीनी, बल्कि कम से कम तीन से पांच गिलास पानी पीना है ताकि शरीर की सफाई हो सके और टॉक्सिन्स बाहर निकल सके। अगर आपको चाय पीनी है तो खाना खाने के कम से कम एक घंटा बाद चाय पिएं, लेकिन खाली पेट चाय कभी ना पिएं। कुछ लोगों को सुबह खाली पेट चाय पिए बिना मोशन नहीं होता। ऐसे लोग अगर चाय बंद करना चाहते हैं और उन्हें मोशन जाने में दिक्कत होती है तो आप चाय की जगह पानी को गर्म करके चाय की तरह घूंट घूंट करके पिएं। गर्म पानी चाय की तरह ही असर करेगा और आपको मोशन हो जाएंगे। गर्म पानी के बीच में आप जड़ी बूटी डालकर भी पी सकते हैं। बस आपको खाली पेट चाय पत्ती, दूध और चीनी नहीं पीनी। हर्बल टी बनाने के लिए आप गुड़ डाल सकते हैं। गर्म पानी पीकर अगर आप 10-15 मिनट टहल लेंगे तो इससे भी आपको मोशन आराम से हो जाएगा। तो अगर आप इस वीडियो में बताई गई बातों का ध्यान रखेंगे तो आप बहुत हद तक बीमारियों से बच पाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।